नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका दोस्त आपका होस्ट आरके और आप देख रहें आरके ट्रेडिंग दोस्तों तारिक है 12 मईए 2020 और कल के लिए 13 मईए 2020 के लिए 6 श्टॉक्स को मैंने इंटाडेक लिए सेलेट कर लिया जैसा कि रोज डेली वेशिस पर लेकर आता हूं त तो उन्चे इस्टॉक्स के लेबल बताने से पहले दोस्तों 13 मईए 2020 के लिए डिस्क्लेमर अच्छे से सुन लें यहां कोई भी प्रस्टॉक्स बाइंग और सेलिंग की सला नहीं है दोस्तों टेट करने से पहले अपने फैनल से एडवाजर से जरू सलामस्वरा कर लें अपने प्रिबियस रेजिस्टेंस के पास में आके अपने आपको होल्ड करने की कोशिज कर रहा है अगर इसको यह करता है तो बहुत तीज मोमेंट करेगा अधर्वाज हो सकता है कि आपको कल मार्केट काफी घैप देखने को मिले क्योंकि परदान मंतरी मोदी जी ने एक पार्थिक पैकेज की घोष्चना की है तो जिसका इंपेक्ट मार्केट पर आता हूँ आपको मिल सकता है तो लेबल क्रॉस हो सकता है आपको ट्रेड करने का मौकान ना मिले तो उस कंडिशन में एवोइड भी करके चल सकते लेकिन फिर भी जो लेबल होगा वह 91 के उपर बाय कंडिशन करेंगे एक अन्वे को पर बाय करना इस्टॉप लोस जो लगाएंगे नवासी रुप्या पचास पैसे कर लेंगे 89.50 का तीन टार्गेट बाय साइट का जो होगा वह पहला टार्गेट होगा 92.50 का सेकेंड टार्गेट होगा दोस्तों 94 का और ठर्ट टार्गेट दोस्तों इस कंडिशन में हम लोग 90 रुप्या पचास पैसा यानि 90.50 पैसे का और टीन टार्गेट की बात कर लें तो पहला टार्गेट जो होगा वह 87.50 पैसे यानिके 87.50 पैसे का होगा सेकेंड टार्गेट 86 का होगा एंड ठर्ट टार्गेट 84.50 यानि 84.50 पैसे का होग करें दोश्य और दूसरा स्टव को नाम है यह लेकर आ रहा हो में यह झा झाट है और डेली के चार्ट पर प्राइस चानल को ब्रेक करके ऊपर दो Chineseласти n 249 0 500 ओर Stop92 दो isn't यह निकि 1413 रुपैकर तीन टरगेट की बात कर लें रिलाइंसमयं पफेला टर्गेट होगा रिलाइंस थ्लॉपैकर 1497 का प्मिक्राप और तरगेट की टरफ मिंस दोत्तों ब्रेक कर देता है 1464 को तो सेल करेंगे सेल विनो 1464 1464 के नीचे सेल करना है और इस्टापलोस लगाएंगे इस कंडिशन में 1471 का यानि कि 1471 रुपे का 1471 यहाँ पर लिख देता हूँ 1471 का स्टापलोस होगा तीन टारगेट की बात कर रहें हम लोग तो पहला टारगेट जो होगा वो 15 सॉरी 14 1457 का होगा यानि कि 1457 का दूसा टारगेट जो होगा 1450 1450 का होगा और तिसा टारगेट 1443 1443 रुपे का होगा यह सेल कंडिशन में होगा दूसा टारगेट के पास भी अगर स्टाप आया तो जरूर अपना 50 to 70% कॉंटिटी बुक कीजिए बांकी का स्टाप लोस्टेल कर सकते हैं तीसरे स्टाप के और बढ़ते हैं दोस्तों और तीसरा स्टाप का जो है आपके सामने नाम वह है न्टीपीसी का देखें दोस्तों यह को यह भी बिली का चार्ट है इस एक अच्छा मूमेंट आपको धेस्टाथ by करेंगे को नैएटीी को के ऊपर 94 के ऊपर 94 रॉपए करना इस TI impulse लगाएंगे में 92.50 का और तीन टार्गेट की बात कर लें तो फर्स्ट टार्गेट होगा 95.50 सकेंड टार्गेट होगा 97 97 रुपय का और थर्ड टार्गेट 98.50 यानि 98.50 पैसे का और तीन टार्गेट की बात कर लें तो फर्स्ट टार्गेट होगा 89.50 यानि 89.50 पैसे का सकेंड टार्गेट जो होगा वह 88 पैसे का और थर्ड टार्गेट जोगा वह 86.50 यानि 86 रुपय का होगा तो दोस्तों यह तीन श्टॉक बार अगला तीन श्टॉक मेसे जो पहला श्टॉक है यानि चौथा इस्टॉक उसका नाम आपके सामने है वह नाम है गेल इंडिया का तो देखिए यह गेल का चार्ट है और गेल का यह बहुत डेली का चार् दोनों ही कंडिशन में बाय और सेल लेबल गेल का चार्ट में यह यहां पर इस्टॉक का नाम है गेल अगर उपर की साइड में 90 को ब्रेक करेगा तो बाय करेंगे और इस टॉप लोस लगाएंगे इस कंडिशन में दोस्तों 88.50 यानि के 88.50 पैसे का तीन टार्गेट की बा अगर नीचे की तरफ में 88 को ब्रेक करता है तो सेल करेंगे सेल करना अठासी के नीचे 88 के नीचे सेल विलो एक यह और स्टॉप लोस अगर इस कंडिशन में लोग इस टॉप लोस लगाने की बात करें तो इस टॉप लोस लगेगा 89.50 यानि कि 89.50 पैसे का पहला टार्गेट 83.50 पैसा यानि 83.50 का तीसरा टार्गेट होगा सेल साइड का तो यह चौता स्टॉक था अब पांचमा स्टॉक के और बढ़ते हैं और दोस्तों अगर टेलिग्राम चैनल जोएन नहीं किया तो जरूर जोएन किजिए वीडियो की डिस्क्रेशन में लिंक मिल ज का देखिए आप चार्ट देखिए बिल्कूल यह आइटीसी का अबरली का चार्ट आप देख रहें यहां पर क्या जबर्दस्त मुमेंट करके इसने अपने इस प्रिवियस रजिस्टेंस को क्लेम किया आवरली का चार्ट है तो इसको अगर ब्रेक करता है कल तो अच्छी बात है आइटीसी अदरवाइस वहां से जैसे गीरा था वैसे गीर के नीचे भी आ सकता है तो बाय करेंगा आइटीसी को 166 के ऊपर बाय बाव वन डबल सिक्स इस टॉप लोस लगा लेंगे इस कंडिशन में 164 का 164 का और तीन टार्गेट की बात करें तो 168 फर्स टार्ग लगा लेंगे 165 यानि 165 का और पहला टार्गेट की बात करें तो फर्स टार्गेट होगा दूस्तों 161 161 का सेकेंड टार्गेट 159 169 का और थर्ड टार्गेट 157 157 रुपे का होगा तो यह पांच माई स्टॉक से अपना इंपोर्टेंट फीडवेक देना दूस्तों बिल चलिए बढ़ते हैं च्छटे और अंती भी स्टॉक्स की ओर जिसका नाम है आपके सामने एशन पेंट का यह 50 मिनट का चार्ट है 50 मिनट के चार्ट पर बिल्कुल टैंगल पैटन में फसा हुआ और डिसेंडिंग टैंगल पैटन जगा कम होगा इसको टेट करने के लिए ज यानिकी 1522 रुपय का और तीन टार्गेट में से पहला टार्गेट बाइसाइट का जो होगा वह 1538 1538 दूसा टार्गेट जोगा वह 1546 1546 और तीसा टार्गेट जोगा वन 554 1554 का होगा कि अभी दोस्तों एक मैट से तो फ 1594 का तीसा टार्गेट होगा अगकर अगर चिहान पर नीचे की तरफ दोस्तों ब्रेक कर देता है 1515 को तो सेल करेंगे तो सेल का लेबल होगा विएल बिलों 1515 यानि 15 15 की नीचे सेल कर ना है मैं इसको फिर से यहां पर मैं इसको मिटा दे रहा हूं और यहां पर लिख दे रहा हूं 1515 आप लोग वीडियो देखा नहीं किजिए सुना भी किजिए ना तो आपको मैं बोलता भी जाता हूं ताकि आप लोगों को पता चाहिए सेल विलो 1515 यानि 1515 के निचे सेल करना है और इस टॉप लोस 1499 रुपेका और 30 टार्गेट होगा 1491 यानि 1491 रुपेका तो दोस्तों यह चे स्टॉक्स की स्रीज में यह आज का 13 मई 2020 के लिए स्टॉक्स है अगर कल गैप अप मार्केट ओपन होता है और लेबल अगर खतम हो जाता है तो टेट कोई वाइट कर सकते है कोई दिक्कत वाल धन्यवाद दोस्तों